जैसा कि आप लोगों को पता है कि बिहार में पंचायत चुनाव हो रहे हैं और जैसे जैसे चुनाव हो रहे हैं काउंटिंग के तहत रिजल्ट की भी घोषणा की जा रही है। तो इसी क्रम में एक दिलचस्प बात यह है कि maths masti के टीचर जो हैं, अध्याप मतलब जो पढ़ाते थे maths masti youtube channel पर, यानी कि विपिन सर, जिनका ये चैनल है maths masti, वो युवाओं को मैथ पढ़ाते थे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, जो परीक्षाएं होती हैं सरकारी नौकरियों के लिए जो तैयारी लोग करते हैं उनके लिए जो मैथ पढ़ते हैं। तो विपिन सर अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए सभी बिहार के छात्रों को पढ़ाते थे। बिहार के छात्र ही नहीं बल्कि और भी बाहर के जो छात्र हैं वो भी पढ़ सकते थे उनके यूट्यूब चैनल पे, काफ़ी पॉपुलर हैं। तो वो अपने पंचायत से मुखिया पद के लिए इलेक्शन लड़े थे, यानी कि विपिन सर जो हैं उन्होंने चुनाव लड़ा मुखिया पद के लिए अपने पंचायत सलाह पंचायत आ, से, और काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड रहे क्योंकि विपिन सर के चुनाव प्रचार में ना सिर्फ priya mam जो साइंस की टीचर हैं, बायोलॉजी पढ़ाती है, जैसा कि हालांकि मैं तो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी ज़्यादा नहीं कर, मतलब करता ही नहीं हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत नज़र रखता हूँ। तो priya mam जो साइंस की टीचर है वो उनके चुनाव में आई। आ, सबसे बड़ी बात अब मैं आपको बता दूं कि khan sir, जी हाँ, जीएस खान जो सर हैं, बिहार के khan sir पॉपुलर हैं पूरे आ, इंडिया में नहीं बल्कि वर्ल्ड में अब उनको लोग जान रहे हैं khan sir के नाम से, जो काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं जीके जीएस अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए। पटना में उनका कोचिंग संस्थान है khan sir जीएस करके, तो वो भी उनके चुनाव प्रचार में आए थे। विपिन सर के चुनाव प्रचार में khan sir भी उतरे थे। तो यूँ कहें कि ये पंचायत चुनाव जो है काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड इस बार हो गया, क्योंकि सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन जो है पंच सदस्य वार्ड सदस्यों के रूप में इस बार हुआ। सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन बिहार पंचायत में सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन हुआ। और ऐसे ऐसे चेहरे जब सम, आ, समाज के खड़े हो जाते हैं पंचायत इलेक्शन के में, तो ये पंचायत इलेक्शन खास बन जाता है। तो इसी क्रम में विपिन सर अपने पंचायत से मुखिया पद के लिए खड़े हुए और उन्होंने जीत दर्ज की। तो इसी क्रम में Explain BaBa की ओर से विपिन सर को मुखिया बनने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं दे रहा हूं। Explain BaBa, मैं Explain BaBa यानी कि सूरज कुमार अपने यूट्यूब चैनल के जरिए विपिन सर को बहुत बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं दे रहा हूं मुखिया बनने के लिए, इलेक्शन में जीत दर्ज करने के लिए। और सच कहें तो ऐसे ही लोगों की राजनीति में ज़रूरत है, पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है जो समाज के लिए कुछ कर सके, जो छात्रों के लिए कुछ कर सके, जो पढ़ाई में के महत्व को समझता हो कि समाज में कैसे बदलाव आ सकता है, पढ़ाई से हम सब चीज़ कर सकते हैं, जॉब ले सकते हैं, अपनी अर्थव्यवस्था सुधार सकते हैं, अपने परिवार की की जो माली हालत है उसको सुधार सकते हैं। तो शिक्षा का क्या महत्व है ये विपिन सर जानते हैं और मुझे लगता है कि वो अपने पंचायत में ज़रूर इसको आगे बढ़ाएंगे। जैसे वो अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए लोगों को पढ़ाते थे, तो अपने पंचायत में वो व्यापक रूप से इसमें आप काम करेंगे, सामाजिक रूप में आप काम करेंगे। हालांकि पहले भी मैं उनके बहुत सारे वीडियो देखता था कि जहाँ पे वो सामाजिक रूप से एक्टिव रहते थे, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते थे, कुछ कॉमेडी वीडियो बनाते थे और कुछ ऐसे वीडियो बनाते थे जिसके तहत समाज में जागरूकता फैलाया जाए, समाज को एक संदेश दिया जाए। तो विपिन सर हमेशा लगातार अपने पंचायत से जुड़े रहते थे और काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते थे सामाजिक कार्यों में। तो ऐसे लोगों को मुखिया बिल्कुल भी बनना चाहिए। मुखिया क्या, मैं तो कहता हूँ ऐसे लोगों को एमपी एमएलए बने और आ, और आगे तक जाएं। तो विपिन सर को पुनः मैं एक बार फिर से कहूँगा कि बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, आपकी पूरी टीम को, आपके पूरे परिवार को, आपके पूरे पंचायत को, कि उन्होंने एक अच्छा योग्य उम्मीदवार चुना है अपने पंचायत के लिए। तो Explain BaBa की ओर से विपिन सर को, maths masti की टीम को, विपिन सर को मुखिया बनने के खुशी में हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।